लेकिन ऐसा अनुभव आज तक कभी हुआ नहीं जैसा थावे महोत्सव में कल मुझे हुआ। सबसे एक बड़ी बात यह कि मेरा गृह जिला गोपालगंज है और अपने धरती पे मेरा इतना बड़ा अपमान हुआ। मैं वो गाई, उसमें भी मुझे उंगली दिखाया जा रहा है ऐसे बार बार, ऐसे नीचे से भी उंगली दिखाया जा रहा है और एंकर जी बार बार कि एक गाना गाना है बस, मतलब अजीब टाइप से रिएक्शन था भैया। मैं कि एक ही गाना गाना है, आपको समझ में नहीं आ रहा है, जल्दी गाइए, मतलब कि ये मतलब अजीब टाइप से ही वो जो एंकर थी एकदम गंदा। फिर भी मैंने उस चीज़ को इग्नोर किया और मैंने गाना शुरू किया है मेरे वतन के लोग। उसमें भी वो बार बार आके, चूँकि मेरा जो लाइव जो चल रहा था वो बंद कर दिया गया था, तो उसमें शायद जो मेरे साथ हुआ है उस हिसाब से तो मुझे नहीं लगता कि शायद अब मैं किसी भी महोत्सव में गोपालगंज में शायद ही मैं गाऊँ, मतलब शायद ही अभी मैं।
नमस्कार, मैं किशन कुमार हूं और आप देख रहे हैं Apna wood। मेरे साथ जो शख्सियत बैठी हैं, आप इन्हें सुप्रसिद्ध प्लेबैक सिंगर पासरो गायिका प्रियंका सिंह जी के नाम से जानते हैं। बड़ा नाम है, काम भी बड़ा है और औहदा भी बड़ा है। हमने काफ़ी सारे इंटरव्यू किए हैं, कई सारे इंटरव्यू में priyanka singh ने सवालों के जवाब बेबाकी से दिए हैं। priyanka singh का नाम जब भी आता है, अच्छे गाने, शानदार bhojpuri और बेहतरीन गायकी की चीज़ें जहन में आ जाती हैं। तो आपको ये बताते चलें कि उस कलाकार को जब कोई स्टेज पर रोते हुए देख ले, मायूस देख ले और नाराज होते देख ले तो क्या कुछ लगेगा। कल कुछ ऐसा ही हुआ। इन सारे मुद्दों पे बातचीत होगी। उन मुद्दों पे बातचीत के बाद कई सारे सवाल होंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। सबसे पहले प्रियंका जी, स्वागत है।
जी नमस्कार।
कल थावे महोत्सव में आपने कार्यक्रम दिया, कैसा अनुभव रहा?
ऐसे तो मैं बहुत सारे कार्यक्रम करती हूँ, लेकिन ऐसा अनुभव आज तक कभी हुआ नहीं जैसा थावे महोत्सव में कल मुझे हुआ। और शब्द तो भैया मेरे पास नहीं है बोलने के लिए, लेकिन बस इतना ही बोलूँगी कि माई के दरबार में एक बेटी का अपमान हुआ, जो कि बहुत ही दुखद है और बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ण है हमारे bhojpuri समाज के लिए भी कि bhojpuri को हम रिप्रेजेंट करने आए थे यहाँ पर। bhojpuri से ही priyanka singh को पब्लिक जानती है, हमारे जो श्रोता हैं, हमारे जो सुनकार हैं। तो यहाँ पे एक bhojpuri की बेटी का जो अपमान हुआ, और प्लस सबसे एक बड़ी बात यह कि मेरा गृह जिला गोपालगंज है और अपने धरती पे मेरा इतना बड़ा अपमान हुआ ज़िला प्रशासन के द्वारा। तो ये मतलब एक अज-, मैं बोल ही नहीं पा रही हूँ कि मैं इसको किस तरह से लूँ और क्या कहूँ।
प्रियंका जी, आपको स्टेज पर कल हम लोगों ने देखा, वीडियोस भी चल रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि एंकर की वजह से भी गलतियां हुई। लोग जानना चाह रहे हैं कि आखिर में किसकी गलती थी, क्या कुछ सच्चाई थी।
देखिए, वो गलती तो वीडियो में शायद आपने देखा होगा या जो भी देख रहे हैं। पहली बात तो ये वीडियो की जानकारी ये दे दूं कि आ, मुझे बाद में पता चला कि जो मेरा कार्यक्रम चल रहा था, जो लाइव, जो एक डिपार्टमेंट की तरफ से, जो थावे महोत्सव पूरा एक लाइव जो कहीं से भी कोई भी देख सकता है, तो जब मेरा शायद नाम अनाउंस हुआ उसके बाद मेरा लाइव बंद कर दिया गया, करवा दिया गया।
मतलब पेज से?
जी, पेज से मेरा लाइव बंद करवा दिया गया, जहाँ से थावे महोत्सव जो सबका कार्यक्रम, जो घर बैठे भी जो लोग नहीं आए उनको देखने की जो सुविधा। तो और रही बात जो एंकर जो एंकरिंग कर रही थी, मैं तो उनको जानती भी नहीं हूँ, मैं तो पहली बार ही कल रूबरू हुई उनसे। और हमारे यहाँ तो देखिए बेटियों का बड़ा सम्मान होता है। बिहारी संस्कृति जो है, जो बिहार इसीलिए जाना जाता है कि यहाँ पे नारी शक्ति जो है, नारी का एक सम्मान बड़ा मायने रखता है। तो इस नाते भी, इस चीज़ में भी हमारा जो गोपालगंज जिला प्रशासन जो है वो शायद इस चीज़ को नहीं समझ पाए, या क्योंकि मैं भी एक नारी हूँ और एक नारी के द्वारा भी वहाँ पे जिस तरह से एक बिहेवियर हुआ और उन्होंने एंकर ने ऐसा क्यों किया ये तो मैं नहीं जानती हूँ, क्योंकि मैं ऐसा समझती हूँ कि जो एंकरिंग करते हैं उनको पहले से दिशा निर्देश दिया जाता है कि भाई आपको इस कलाकार के लिए ऐसा बोलना है या इस या इस तरह से आपको मंच संचालन करना है। तो ये दस साल बाद आज मैं गोपालगंज के किसी मंच पे खड़ी थी, वो भी थावे महोत्सव में, जो कि माई का दरबार है। तो मैं तो ये मान के आई थी कि माँ का दरबार है, शायद बुलावा आया है तो हम आशीर्वाद लेने जा रहे हैं और हमारा घर है। तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी कि मैं दस साल बाद यहाँ पर मंच पर गाऊँगी। लेकिन हालांकि कार्यक्रम जितने देर भी मैंने गाया अपने साइड से, तो हमने पब्लिक बहुत झूम रही थी, इंजॉय कर रही थी। और अचानक से बीच में मुझे आ, वो एंकर जो है वो आके बोलते हैं कि प्रशासन का से आदेश आया कि प्रोग्राम बंद कीजिए। तो हमने कुछ पूछा नहीं क्यों का है, किस लिए, शायद कुछ इशू हो गया है, तो हमने ये भी नहीं पूछा कि क्या हुआ है क्या नहीं, क्योंकि चूँकि माइक मेरे हाथ में था, मैं मंच पे थी। फिर उन्होंने बोला कि एक गाना लास्ट गा के आप प्रोग्राम को समाप्त करिए, बंद कर दीजिए। तो हमने बोला ठीक है भाई। बाकी उधर से पब्लिक जो है बहुत सारे गानों की डिमांड कर रही थी कि ये गाना गाइए, वो गाना गाइए। तो हमने बोला भाई हम तो आप ही के लिए आए हैं और आपकी डिमांड को पूरा करना हमारा कर्तव्य है, क्योंकि आपसे ही मैं हूँ, जो हमारे दर्शक हैं उन्हीं की वजह से मैं हूँ। लेकिन हमें तो आदेश मनाया कि बंद करिए, जिला प्रशासन की तरफ से आदेश आया तो एंकर ने जो है उन्होंने आगे कहा। <clears throat> फिर हमने उनकी बात मान ली, फिर हमने बोला ठीक है, हम हमने अनाउंस भी किया कि भाई कुछ इश्यूज़ हो गए हैं जिसके कारण कार्यक्रम को बंद करना पड़ेगा और एक गाने का मतलब लास्ट में एक सॉन्ग मैं गा रही हूँ समापन, और वो सॉन्ग चूँकि मेरे लिए इसलिए स्पेशल है, ऐ मेरे वतन के लोगों, जैसा कि आप भी जानते हैं भैया, आप तो शुरू से ही आप सब लोग देख रहे हैं मुझे कि इस गाने को ही गा के मैं बड़ी हुई, इस गाने से मेरी पहचान है, एक अलग लगाव है। और प्लस आदरणीय लता मंगेशकर जी मेरी आइडल रही हैं और उनका ये गाना, और मैं बचपन से ये गाना गाते आई हूँ। तो हमने सोचा कि चूँकि गोपालगंज की धरती पे इसी गाने से मैं समापन करती हूँ, एक बहुत यादें भी हैं। मैं वो गाई, उसमें भी मुझे उंगली दिखाया जा रहा है ऐसे बार बार, ऐसे नीचे से भी उंगली दिखाया जा रहा है और एंकर जी बार बार कि ये गाना गाना है बस, मतलब अजीब टाइप से रिएक्शन था भैया। मैं बहुत चीज़ें बर्दाश्त कर रही थी कि चलो ठीक है, इग्नोर कर रही थी कि, कि एक ही गाना गाना है, आपको समझ में नहीं आ रहा है, जल्दी गाइए, मतलब कि ये मतलब अजीब टाइप से ही वो जो एंकर थी एकदम गंदा। फिर भी मैंने उस चीज़ को इग्नोर किया और मैंने गाना शुरू किया है मेरे वतन के लोग। उसमें भी वो बार बार आके, चूँकि मेरा जो लाइव जो चल रहा था वो बंद कर दिया गया था।
पर्यटन विभाग ने आपको बुलवाया था सम्मान देने के लिए। गोपालगंज जिले की आप हैं, जिले को रिप्रेजेंट करती हैं, bhojpuri को रिप्रेजेंट करती हैं। इस मामले की जानकारी आपने अन्य किसी जगह बड़े अधिकारियों या विभाग को दी है?
अभी तक तो देखिए जो भी हमारे जो कह सकते हैं कि जो हमारे गार्जियन रूपी जो लोग हैं गोपालगंज में, या हमसे जो सीनियर हमारे वही गार्जियन या हमारे जो शुभचिंतक हैं, जो हमें वो बहुत सारे लोग आज समझिए कि एक मतलब साथ खड़े होने को आए हमें समझाने की कोई बात नहीं बेटी हम तुम्हारे साथ हैं। माई इसका न्याय करेंगी, थावे वाली माई पे मैंने छोड़ा है कि माई बस अपने बेटी की विजय बस जो सही है उसका मैंने विजय हो।
प्रियंका जी, इस घटना के बाद, इस मामले के बाद पूरे bhojpuri इंडस्ट्री में एक भूचाल आ गया है। सब लोग जान गए हैं इस मामले को, नीचे से ऊपर तक, कोई चाहे गायक हो, चाहे म्यूजिक डायरेक्टर हो, चाहे छोटे बड़े जितने भी कलाकार हैं, सबको इस बात की जानकारी हो गई है। सब लोग अपने अपने स्तर से आपका समर्थन करते नजर आ रहे हैं, कुछ सोशल मीडिया से, कुछ लाइव आके। आपको किन किन के फ़ोन कॉल्स आए हैं, किन का सपोर्ट मिला है?
देखिए मैं सही बताऊँ ना, मैं मतलब रात से अभी तक तो शायद सोई भी नहीं हूँ और खाना भी नहीं हजम हुआ मुझे, खा ही नहीं पा रही हूँ। मतलब मम्मी ने मेरी ज़बरदस्ती दो चार कौर मुझे दाल चावल खिलाया और मैं फ़ोन जो है अपना जैसे सुबह से देखी ही नहीं हूँ। मतलब फ़ोन जो है मेरा मेरे भाई साहब के पास है और मैं किसी से बात करने की जैसे स्थिति में, मैं आपसे भी बात कर रही हूँ तो थोड़ा अब चूँकि आप इतना आप लोग मानते हैं और एक और एक छोटी बहन जैसा, इसलिए एक भाई समझ के मैं आपसे ये सब बातें कर रही हूँ।
तो सुबह से समझिए कि फ़ोन भाई ने बताया कि बहुत सारा कॉल आया हुआ है, बाकी बहुत सारे तमाम शायद लोगों, बहुत लोगों का कॉल आया इंडस्ट्री से भी, लेकिन उन्होंने शायद पता नहीं उठाया नहीं उठाया, लेकिन मैं अभी थोड़ा बात करने के उसमें नहीं हूँ मतलब तो मैं सब अगर जिन्होंने भी लिखा है या हमारे लिए, हमारे को सपोर्ट में या जो भी हमारे लिए, तो उन सबको मैं आपके चैनल के माध्यम से बहुत धन्यवाद देती हूँ कि thank you.
Priyanka ji, आपके लिए बहुत सारे लोग लाइव आए, पिंकू बाबा राइटर हैं वो आए, विजय चौहान ने पोस्ट लिखा जो बड़े राइटर हैं, डायरेक्टर रंजन शर्मा जी लाइव आए गोपालगंज से। ये प्रियंका जी जिले के ही कुछ कलाकार हैं जो इस मामले पे चुप हैं, ना सपोर्ट में है ना विरोध में है। उन्हें लगता है कि कहीं आपका सपोर्ट कर देंगे तो उनका कुछ निजी नुकसान हो जाएगा या उनका फ्यूचर हो सकता है बिगड़ जाएगा।
देखिए, मैं तो यही बोलूँगी कि हमें लगता है कि अरे उसके साथ हुआ है तो हम क्यों बोलें, तो आपको ये नहीं भूलना चाहिए कि आप भी उस जगह पे हो सकता है कल को आपके साथ भी हो जाए। मैं यहाँ पे ये क्यों रोई मंच पर कल, मेरे रोने का मैंने सोच के नहीं, मेरा लिटरली आँख भर गया, मेरा गला रूंध गया और मैं इसलिए रोने लगी कि यार जब मेरे ज़िले में मेरा अपमान हो सकता है तो फिर यहाँ तो किसी भी लड़की की इज्जत नहीं रहेगी। ये नहीं होना चाहिए, एक बहुत ही निंदनीय, मैं क्या बोलूँ किशन जी, मुझे समझ ही नहीं आ रहा है।
प्रियंका जी, इस मामले के बाद बड़े अधिकारियों के फ़ोन वगैरह आए कि नहीं आपसे बातचीत करने के लिए?
देखिए, जो अभी तो कला संस्कृति मंत-, मंत्रालय से बड़े भैया वरुण सिंह जी पटना से चल कर आए हैं अपने।
लेकिन प्रशासन ने कई जगह ऐसे पोस्ट लिखे हैं कि प्रियंका सिंह को मना किया गया कि आप अब गाने बंद कर दीजिए, उसके बाद भी प्रियंका सिंह लगातार गाते जा रही थी, इसलिए ये मामला हुआ और इस तरह से ही सब कुछ है। आपको क्या कुछ कहना है इस बारे में?
ये बिल्कुल ही गलत उन्होंने लिखा है, क्योंकि जो भी वहाँ आम जनता थी सबने देखी है। मैं आम पब्लिक जो भी हमें सुनने आई थी, जो भी वहाँ पे लोग थे सबने देखा है, ऐसी बात नहीं है। मंच पे आके वो ऐसा उंगली दिखा के मुझे बोले कि एक गाना बस गाना है, सिर्फ एक गाना गाना है, उसको बंद करना है, मतलब एकदम वो लिटरली जो एंकर थी, हाँ महिला एंकर जो थी, तो मैंने फिर एक ही गाना गाया मैंने, और ये बिल्कुल सरासर ये गलत बात है।
मतलब जो महिला एंकर थी। प्रियंका जी, गृह जिला में ही गृह जिला की बेटी, गोपालगंज की बेटी अपमानित हो जाती है। गोपालगंज में फिर से प्रियंका जी को अगर आमंत्रित किया जाता है, खासकर महोत्सव में आएंगी,
देखिए, अब ये तो मैं अब फ़िलहाल अभी जो मेरे साथ हुआ है उस हिसाब से तो मुझे नहीं लगता कि शायद अब मैं किसी भी महोत्सव में गोपालगंज में शायद ही मैं गाऊं, मतलब शायद ही अभी मैं, क्योंकि जो एक्सपीरियंस मेरा रहा है दस सालों बाद, तो आगे का मुझे नहीं लगता कि शायद मैं अब गोपालगंज में किसी भी महोत्सव में शायद ही गा पाऊँ।
जो भी लोग आपको देख सुन रहे हैं उनके लिए क्या कहेंगे?
मैं बस यही कहूँगी कि एक कलाकार की मनोस्थिति को आप सबने समझा, जो हमारे श्रोता हैं, जो हमारी इंडस्ट्री के भी तमाम जो सीनियर कलाकार हैं या जूनियर जो भी हैं, जो भी मुझे मानते हैं, उसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने एक कलाकार की मनोस्थिति और bhojpuri की बेटी को आपने सहयोग किया, सपोर्ट के लिए खड़े रहे, उसका आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और ये जो भी चीज़ें हुई, ये मुझे तो अंदर से ये बहुत ही तोड़ दिया है किशन जी। बस यही कहूँगी कि सबका सपोर्ट मिला, जिन्होंने भी गोपालगंज की जो जनता, जो हमारे यहाँ सुबह से बहुत सारे जो हमारे बड़े गार्जियन लोग भी आए, सारे जो जितने भी गार्जियन हैं गोपालगंज के, सारे जो सीनियर लोग हैं, आ, सबका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप सब अपनी इस बेटी का मनोबल बढ़ाने के लिए आए और ऐसे ही अपना आशीर्वाद और प्यार अपनी इस गोपालगंज की बेटी priyanka singh पर बनाए रखिए।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये थी priyanka singh जी। कल thawe mahotsav में क्या कुछ हुआ, इसकी सच्चाई जानने के लिए आप सब भी बेताब थे, बेचैन थे। ये priyanka singh जी के अपने विचार भी थे। अगली वीडियो में आपको दिखाएंगे कुछ और, लेकिन फिलहाल priyanka singh जी जैसे कलाकारों को ढेर सारा प्यार आशीर्वाद देते रहिए, ताकि bhojpuri में ऐसे ही झंडा गाड़े रहें और bhojpuri का मान सम्मान बढ़ाते रहें। नमस्कार, धन्यवाद।